तो उस केस में आपको पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट नहीं मिलेगा। क्यों खराब कर रहे हो यार, सिर्फ मैथ्स सीखने के लिए? तो वो चीज़ भी इस रूल से अफेक्ट नहीं होती है। Canada में आने, आने के बाद बोलोगे कि भी नेगेटिव है, ये प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम है। तो हाँ जी, तो यार नए student visa rules के हिसाब से कौन कौन से ऐसे कॉलेजेस हैं जिनमें पढ़ाई करने के बाद आपको अपना पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट नहीं मिलेगा? ये PPP मतलब पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप इंस्टीट्यूशन कौन से हैं, ऐसी कौन सी लिस्ट है जिनमें ऐसे सारे कॉलेजेस का नाम लिखा हुआ है। ऊपर से कैनेडियन गवर्नमेंट ने जो लिमिट लगाई है कि 2024 में सिर्फ three lakh sixty thousand study permit applications ही अप्रूव की जाएंगी, तो इसकी वजह से international students के ऊपर क्या इफेक्ट आएगा, आपकी स्टडी परमिट application के ऊपर क्या इफेक्ट आएगा, तो इन सारी चीजों के बारे में आज की इस वीडियो में बहुत ही बढ़िया तरीके से बात करते हैं। So without wasting any more time, let's get started with this video. हाँ जी, तो यार सबसे पहला और सबसे कॉमन क्वेश्चन जो मेजॉरिटी ऑफ द students का है वो ये है कि भाई किन कॉलेजेस में पढ़ाई करके हमें अपना पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट नहीं मिलेगा। तो इसका अगर मैं एक लाइन में आंसर दूं तो अगर आप पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप वाले इंस्टीट्यूशन में पढ़ाई करते हो तो पढ़ाई के बाद आपको अपना पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट नहीं मिलेगा। अब आप पूछोगे कि ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप वाले इंस्टीट्यूशंस होते कौन से हैं, तो बेसिकली अगर सिंपल शब्दों में बताऊं तो Canada के अंदर ब्रॉडली अगर देखा जाए तो दो टाइप के कॉलेजेस होते हैं, एक होते हैं पब्लिक कॉलेजेस और एक होते हैं प्राइवेट कॉलेजेस। और पर्टिकुलरली अगर मैं ओंटारियो की बात करूं जिसकी वजह से सारा का सारा कलेश हुआ है, तो ओंटारियो के अंदर एक रीजन है जिसको कहते हैं जीटीए रीजन। अब जीटीए रीजन के अंदर बहुत सारी पॉपुलर सिटीज आती हैं जैसे कि ब्रैम्पटन, मिसिसागा, टोरंटो, ओकविल, इटोबिको। अब ज्यादातर जो international students हैं वो जीटीए रीजन में आके अपनी पढ़ाई करना पसंद करते हैं किसी रीजन की वजह से, लेकिन ओंटारियो के अंदर ज्यादातर जो पब्लिक कॉलेजेस हैं वो जीटीए रीजन से बाहर हैं, जैसे कि सार्निया के अंदर लैम्पटन कॉलेज है, विंडसर के अंदर सेंट क्लेयर कॉलेज है, लंदन के अंदर फैंशॉ कॉलेज है, किचनर के अंदर कॉनेस्टोगा कॉलेज है। तो हो क्या रहा था कि भी इन सारे कॉलेजेस में जो जीटीए रीजन से बाहर है वहां पे ज्यादातर international students नहीं आ रहे थे, तो उन्होंने क्या किया, जीटीए रीजन के किसी प्राइवेट कॉलेज के साथ अपनी पार्टनरशिप कर ली। फॉर एग्जाम्पल जो सार्निया का लैम्पटन कॉलेज है उन्होंने मिसिसागा के अंदर एक प्राइवेट कॉलेज है क्वींस कॉलेज, उसके साथ अपनी पार्टनरशिप कर ली। या फिर विंडसर वाला जो सेंट क्लेयर कॉलेज है उन्होंने एस एक्यूमेन एकेडमी जो कि मिसिसागा, टोरंटो, ब्रैम्पटन के अंदर है उनके साथ अपनी पार्टनरशिप कर ली। अब जो पब्लिक कॉलेजेस हैं अगर उनका खुद का कैंपस है वहां पे आप पढ़ाई कर रहे हो तो आप डेफिनेटली अपना post graduate work permit apply कर सकते हो। फॉर एग्जांपल कॉनेस्टोगा कॉलेज का डून कैंपस है जो उनका मेन कैंपस है, कॉनेस्टोगा कॉलेज का वाटरलू कैंपस भी है, उनका किचनर डाउनटाउन वाला कैंपस भी है, उनका ब्रैंटफोर्ड वाला कैंपस भी है, सारे के सारे कैंपसेस उनके खुद के हैं, वो किसी प्राइवेट कॉलेज के कैंपस पे जाके कोर्सेज वगैरह नहीं करा रहे हैं, ठीक है। तो उस केस में आपको डेफिनेटली अपना पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट मिलेगा। लेकिन अगर आपने एडमिशन लिया है एक पब्लिक कॉलेज के अंदर जैसे कि लैम्पटन, सेंट क्लेयर, फैंशॉ या फिर कोई भी, और आपकी जो पढ़ाई होनी है, आपका जो कैंपस होने वाला है वो होगा एक प्राइवेट कॉलेज का, मतलब जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के अंडर आता है, तो उस केस में आपको पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट नहीं मिलेगा। अब आप पूछोगे कि यार पता कैसे लगेगा कि भी जिस कॉलेज में मैं जाने वाला हूं या फिर जिस कॉलेज में मैं जाने का सोच रहा हूं वो ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप वाला कॉलेज है या नहीं है, तो वो पता करने के लिए आपको सिंपली क्या करना है, आपको गूगल पे जाना। तो गूगल पे आके आपको सर्च करना है डीएलआई इंस्टीट्यूशंस इन Canada. तो जो पहला लिंक आएगा उस पर आपको क्लिक करना है, तो ये पेज खुल जाएगा। इस पेज में आपको नीचे स्क्रॉल करना है और यहाँ पे अपनी प्रोविंस सेलेक्ट करनी है। तो ओंटारियो जिसकी वजह से सारा क्लेश हुआ है इसको सेलेक्ट करते हैं। तो यहाँ पे ये सारे कॉलेजेस की लिस्ट आ जाती है। तो आप सर्च करते हैं अपना कॉलेज। मान लो कि आपको सेंट क्लेयर कॉलेज में जाना है, जो कि विंडसर के अंदर है। अब यहाँ पे जो सेंट क्लेयर कॉलेज विंडसर है उस पर तो कुछ नहीं लिखा हुआ, Saint Clair college centre for arts Windsor campus, ठीक है। लेकिन Saint Clair at Ace Acumen Academy, तो यहाँ पे लिखा हुआ कि भाई सेंट क्लेयर कॉलेज है लेकिन उसको पढ़ाया कहाँ जा रहा है, at Ace Acumen Academy Brampton के अंदर। टोरंटो के अंदर at Ace Acumen Academy, Mississauga के अंदर भी at Ace Acumen Academy Mississauga. तो इसका मतलब है कि ये जो तीन मतलब ब्रैम्पटन, टोरंटो और मिसिसागा है, ये सारे PPP मतलब पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप वाले इंस्टीट्यूशन है। तो यहाँ पे आपको अपना पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट नहीं मिलेगा। अब एक और चीज़ आपको चेक करनी है कि आपने लिखा एस एक्यूमेन, अब जैसे ही आप एस एक्यूमेन अकेडमी लिखते हैं तो यहाँ पे आता है पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट के लिए एलिजिबल ये नहीं है, टोरंटो वाला नहीं है, मिसिसागा वाला नहीं है। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। ये Saint Clair college at Ace Acumen Academy ये फिलहाल तो यस है, मोस्ट प्रोबेबली सितंबर के बाद ये भी नो हो जाएगा। इसी तरीके से लैम्पटन कॉलेज का देख लेते हैं। लैम्पटन कॉलेज लिखा सारनिया वाला तो मेन कैंपस है, उसमें कोई टेंशन की बात नहीं है। लेकिन लैम्पटन कॉलेज टोरंटो वाला देखो क्या है, Lambton college at Cester college of business health and technology. इस तरीके से आपको इस पेज पे जाना है और अपने कॉलेज को सर्च करना है और उस हिसाब से अपना डिसीजन लेना है। अब प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस खुद भी एक इंडिविजुअल एंटिटी है, किसी पब्लिक कॉलेज के साथ पार्टनरशिप करने से पहले खुद भी तो एग्जिस्ट करते हैं, खुद इंडिविजुअली भी तो कुछ कोर्सेज वगैरह पढ़ाते हैं अपने कैंपस के ऊपर। तो कुछ ऐसे कोर्सेज होते हैं जो आप प्राइवेट कॉलेज से भी परस्यू करते हो तो डेफिनेटली आप अपना post graduate work permit apply कर सकते हो। तो वो चीज़ भी इस रूल से अफेक्ट नहीं होती है। इसमें एक और चीज़ आ जाती है प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़, जैसे कि आपने यूनिवर्सिटी Canada वेस्ट की बात की है, तो अगर आप यूनिवर्सिटी Canada वेस्ट में पढ़ाई करते हो तो वो भी तो अपने ही कैंपस पे अपने कोर्सेज वगैरह करा रहे हैं, तो डेफिनेटली आप अपना post graduate work permit apply कर सकते हो। एक एल्गोमा यूनिवर्सिटी है जो कि ब्रैम्पटन के अंदर है, सू सेंट मैरी के अंदर है, टिमिन्स के अंदर भी है। ये जो तीनों कैंपस हैं ये इनके खुद के हैं, इन्होंने किसी प्राइवेट कॉलेज का कैंपस का स्पेस नहीं ले रखा है अपने प्रोग्राम्स पढ़ाने के लिए। तो इस यूनिवर्सिटी में अगर आप पढ़ाई करोगे, ऑब्वियसली ब्रैम्पटन कैंपस जो है उसमें क्या ही पढ़ाई करोगे, लेकिन स्टिल अगर आप पढ़ाई करते हो तो पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट तो आप डेफिनेटली अप्लाई कर ही सकते हो। तो ये हिसाब किताब है। ये चार चार पांच पांच कमरों के कॉलेजेस होते हैं, चाहे PGWP मिलता है नहीं मिलता है, जो भी हिसाब किताब होता है, क्यों अपने पेरेंट्स के 20 30 40 हज़ार डॉलर लगा के आप ऐसे पीतमपुरा दिल्ली के अंदर जो छोटे छोटे वो क्या कहते हैं सीए सिखाने के लिए या फिर इंग्लिश सिखाने के लिए जो इंस्टीट्यूट्स होते हैं उतने साइज़ के कॉलेजेस होते हैं, यहाँ पे पढ़ाई करके आप क्या करोगे, क्या मिलेगा? फिर आपको Canada में आने, आने के बाद बोलोगे कि भाई नेगेटिव है, ये प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम है। तो प्लीज़ मेन कैंपस में जाके अपनी पढ़ाई करो। अब यार PGWP से रिलेटेड एक और क्वेश्चन था काफ़ी सारे स्टूडेंट्स का, वो ये था कि भाई हम ऑलरेडी Canada के अंदर हैं, हम जनवरी इंटेक या फिर सितंबर इंटेक में आए थे या फिर उससे भी पहले आए थे, और एक PPP मतलब पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप वाले इंस्टीट्यूशन में अपनी पढ़ाई कर रहे हैं, तो क्या नए रूल्स के हिसाब से हमें भी अपना पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट नहीं मिलेगा? तो ऐसा नहीं है, अगर आप ऑलरेडी Canada के अंदर हो तो उस केस में आपको post graduate work permit definitely मिलेगा, टेंशन लेने वाली बात नहीं है, अनलेस आप कोई कांड नहीं कर देते। इनफैक्ट अगर आप मेन इंटेक में भी आते हो तब भी आपको अपना पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट मिलेगा, चाहे आप PPP वाले कॉलेज में आओ। लेकिन अगर आप सितंबर इंटेक 2024 से अपनी पढ़ाई शुरू करते हो या फिर उसके बाद आते हो तो उस केस में आपको अपना post graduate work permit PPP मतलब पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप वाले इंस्टीट्यूशन में पढ़ के नहीं मिलेगा। तो ये हिसाब किताब है। अब सोशल मीडिया के ऊपर भी काफ़ी सारी लिस्ट सर्कुलेट हो रही है कि भी ये सारे कॉलेजेस हैं, इनमें अगर आप पढ़ाई करोगे तो आपको पोस्ट ग्रेजुएट वर्क परमिट नहीं मिलेगा। अब मेरे को नहीं पता कि वो लिस्ट सही है या गलत है, लेकिन मैं उन्हीं चीज़ों पर विश्वास करता हूँ जो कि Canada की ऑथोराइज वेबसाइट पर लिखी होती हैं, मतलब Canada डॉट सी ए पे चीज़ें होती हैं। जब तक वो लिस्ट Canada डॉट सी ए पे नहीं आती है तब तक मैं उसको पर्सनली विश्वास नहीं करूँगा। मैं वो जो डी एल आई इंस्टीट्यूशन वाला जो लिंक मैंने आपको दिखाया उसी पे ट्रस्ट करूंगा। तो ये हिसाब किताब है, बाकी आपकी मर्जी है कि आपको किस चीज़ पे विश्वास करना। जो लिमिट लगाई है कि 2024 में सिर्फ तीन लाख साठ हज़ार बच्चे ही आ सकते हैं और 2025 में भी अभी नंबर डिसाइड होगा, तो उसकी वजह से क्या होगा, क्या हमारी स्टडी परमिट एप्लीकेशन के ऊपर इफेक्ट आएगा? तो बेसिकली यार अगर आप ऑलरेडी अपना वीज़ा अप्लाई कर चुके हो तो मेरे हिसाब से ज़्यादा इफेक्ट नहीं आएगा। लेकिन अगर आप फ्यूचर में Canada का अपना स्टडी परमिट या फिर student visa अप्लाई करोगे तो डेफिनेटली कॉम्पिटिशन थोड़ा सा हाई होने वाला है। जिनकी अच्छी प्रोफाइल होगी, जिनकी स्ट्रॉन्ग प्रोफाइल होगी, उन्हीं का वीज़ा अप्रूव होगा, क्योंकि जो लिमिट है, जो नंबर है वो कम हो चुका है, सिर्फ तीन लाख साठ हज़ार फॉर 2024। अगर वीज़ा आ चुका है तो तो कोई टेंशन ही नहीं है। तो बेसिकली अपना आइल्ट्स स्कोर बढ़िया करने की कोशिश करो, जितना अच्छा आपका आइल्ट्स में स्कोर होगा उतने आपके चांसेस होंगे student visa अप्रूव होने के। अपना जो कोर्स है वो रेलेवेंट लो, जो आपने पहले पढ़ाई की हुई है ट्वेल्थ में, या फिर आपने जो ग्रेजुएशन की हुई है, या फिर जो भी आपने पढ़ाई की है उसी से रिलेटेड कोई कोर्स लेके आओ। ये तो मैं भाई पहली वीडियो से अपनी बोल रहा हूँ जब से मैंने यूट्यूब चैनल स्टार्ट किया है कि प्लीज़ अपना जो कोर्स है वो एक रेलेवेंट कोर्स लेके आओ। ये फलाना एडमिनिस्ट्रेशन, वो फलानी मैनेजमेंट, ये पता नहीं क्या, उन्होंने बेसिक मैथ भी प्लस माइनस या फिर बेसिक इंग्लिश सिखाई जाती है, वो पढ़ के कुछ फायदा नहीं है। तीस हज़ार डॉलर पता नहीं कितने ही लाख रुपए हो जाते हैं, क्यों खराब कर रहे हो यार? सिर्फ मैथ सीखने के लिए कि भाई इंटीग्रेशन, डिफरेंशिएशन या फिर स्पीड ऑफ लाइट मेजर करने के लिए आप तीस हज़ार डॉलर लगा रहे हो। साथ के साथ जस्टिफाई करने की कोशिश करो कि आप Canada में अपनी पढ़ाई क्यों करना चाहते हो। अब आधी जनता तो मेरे को पता है कि Canada में पढ़ाई क्यों करना चाहती है, कोई दोस्त पढ़ रहा है, कोई भाई बंधु पढ़ रहा है, चाचे मामे का लड़का पढ़ रहा है, इसलिए वो Canada में पढ़ाई करना चाहते हैं। लेकिन आपको ये नहीं लिखना, आपको जेन्युइन रीजन लिखना है कि आप Canada में क्यों पढ़ाई करना चाहते हो, आपके करियर को किस तरीके से बूस्ट मिलेगा Canada में इस पर्टिकुलर कॉलेज में ये कोर्स करने से। तो ये सारी चीज़ें जस्टिफाई करो। और अगर आपका कोई गैप है तो उसको जस्टिफाई करने की कोशिश करो प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन के साथ। फॉर एग्जांपल, आपने अपनी बैचलर्स इंडिया में 2018 में कंप्लीट की थी और 2024 में आप Canada में अपना पढ़ाई करने के लिए आना चाहते हो, कोई मास्टर्स प्रोग्राम या फिर पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा करने आना चाहते हो, तो वो जो छः साल का गैप है उसको जस्टिफाई करो प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स के साथ कि भाई वो छः सालों में आप क्या कर रहे थे। अगर जॉब कर रहे थे तो proper employment letter, termination letter या फिर एक्सपीरियंस लेटर या फिर आईडी कार्ड। अगर आप वेले बैठे थे तो उसको भी जस्टिफाई करोगे कि मैं आइल्ट्स की तैयारी कर रहा था या फिर कोई गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहा था। और जो भी आप बोलोगे कि मैं ये कर रहा था उससे रिलेटेड आपको डॉक्यूमेंट सबमिट करना होगा अपनी स्टडी परमिट एप्लीकेशन के अंदर। मतलब अपनी जो स्टडी परमिट की एप्लीकेशन है उसको स्ट्रॉन्ग बनाना होगा कि भाई कोई हिला ना पाए, कोई स्टडी परमिट आपका रिजेक्ट ना कर पाए। तो ये हिसाब किताब है, क्योंकि भाई कंपटीशन बढ़ने वाला है। और यार Canada के अंदर अगर आप एक स्पेसिफिक कोई कोर्स करते हो या फिर एक पर्टिकुलर फील्ड के अंदर अपनी पढ़ाई करते हो और पढ़ाई कंप्लीट करने के बाद किस टाइप की जॉब लगती है, कितनी सैलरी मिलती है, क्या स्कोप होता है Canada के अंदर या फिर किसी पर्टिकुलर प्रोविंस के अंदर, ये सारी चीज़ें जानने के लिए आप ये राइट वाली और ये लेफ्ट वाली वीडियोस जरूर चेकआउट करना, आपको सारी की सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। बाकी अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई तो please like, share and subscribe, and as always stay healthy and keep hustling.